साथियों, छोटे, मझोले और लघु उद्योगों को सशक्त करने के लिए हमारी सरकार निरंतर कदम उठा रही है। छोटे उद्यमियों को बैंकों से कर्ज लेने में दिक्कत ना आए, इसके लिए ऑनलाइन ऋण की एक आधुनिक व्यवस्था बनाई गई है। और आप जानकर के हैरान हो जाएंगे, उत्तर प्रदेश के लोग उसका लाभ ले रहे हैं, आगरा के लोग लाभ रहे हैं। सिर्फ उनसाठ मिनट में, एक घंटा भी नहीं, सिर्फ उनसाठ मिनट में ही एक करोड़ रुपए तक के लोन की सैद्धांतिक मंजूरी देने की टेक्नोलॉजिकल व्यवस्था खड़ी कर दी गई है। इसके अलावा सरकार द्वारा यह भी कोशिश की जा रही है कि बड़े उद्योगों या कंपनियों में छोटे उद्यमियों का पैसा ना फंसे, कैश फ्लो बना रहे। जो बाहर सामान निर्यात करते हैं, वो जो लोन लेते हैं, उनको ब्याज में दो प्रतिशत की और छूट दी गई है। इसी तरह पर्यावरण क्लियरेंस से लेकर इंस्पेक्शन तक के नियमों को बहुत सरल किया गया है। इन तमाम प्रयासों से छोटे और मझले उद्योगों को आने वाले समय में और गति मिलेगी और आगरा और आसपास के युवाओं को रोजगार के नए अवसर भी मिलेंगे। व्यापार और कारोबार तब फलता फूलता है जब नियम कायदे आसान होते हैं, जो व्यापारी को भी समझ आए और ग्राहक को भी समझ आए। व्यापारी और ग्राहक के रिश्ते और उनके आपसी विश्वास और भरोसे को मजबूत करने की ही व्यवस्था ये GST है। अभी इस नई व्यवस्था को सिर्फ डेढ़ वर्ष हुआ है और लगातार जन सुनवाई, लोगों की शिकायतों सुनते सुनते उसमें बदल होते रहते हैं, सुधार होते रहे हैं और एक सामान्य व्यवस्था की दिशा में इतना बड़ा देश, इतना बड़ा काम दुनिया के लोगों को भी अचरज कर रहा है। भाई और बहनों, कुछ लोग भ्रम फैला रहे हैं और इसलिए एक बात हम समझे, कि पहले जितने कर लिखते थे उसके ऊपर GST नाम का एक नया कर आ गया। ये झूठ है, ये भ्रम है। GST ये कोई नया कर नहीं है। पहले जो कर लगते थे 25 परसेंट, तीस परसेंट, अठारह परसेंट, बीस परसेंट, बाईस परसेंट, और वो छुपे हुए रहते थे, पता ही नहीं चलता था और हम देते रहते थे, उन सबको खत्म कर दिया गया है। और जो 40 परसेंट था, 32 परसेंट था, 35 परसेंट था, 30 परसेंट था, 28 परसेंट था, उस सबको कम करते हुए 99% चीजों को 18 परसेंट से नीचे ला दिया गया है। कोई 18 में है, कोई 12 में है, कोई 5 में है, कोई 0 में है। और इसका लाभ जो ग्राहक जागरूक है वो इसका पूरा पूरा फायदा उठा रहा है। और इसलिए भाइयों बहनों, GST को व्यापारियों और उपभोक्ताओं के लिए और सरल करने की प्रक्रिया निरंतर चल रही है। जन भागीदारी से चलने वाली ये सरकार आप सभी से मिल रहे सुझावों पर अमल कर रही है। और इसलिए हमने अब GST काउंसिल से आग्रह किया है कि GST के दायरे में आने वाले उद्यमों की आय सीमा को, ये मैंने बहुत आग्रह किया है, निर्णय मेरे हाथ में नहीं है, निर्णय GST काउंसिल के हाथ में है। GST काउंसिल में सभी राजनीतिक दल की सरकारें हैं, सभी राज्य सरकारें हैं और उन सब ने मिलकर के निर्णय करना है। लेकिन मैंने उनसे आग्रह किया है कि GST के दायरे में आने वाले उद्यमों की आय सीमा को 20 लाख से बढ़ाकर 75 लाख तक किया जाए। इसके अलावा मध्यम वर्ग के लिए घर बनते हैं, उनको भी सिर्फ और सिर्फ 5% के दायरे में लाया जाए। ये दोनों बातें GST काउंसिल को मैंने आग्रह से कही है, पिछली बार भी कही थी, लेकिन पिछली बार कुछ राज्यों ने विरोध किया, सहमति नहीं बन पाई। मैं आशा करता हूं कि आने वाले दिनों में जब GST काउंसिल मिलेगी तो जनता जनार्दन की इस बात का भी वो ध्यान रखेगी।